करोना की मेड इंडिया वैक्सीन और दुनिया के सबसे बड़े टिका करन अभ्यान इस विशह में अभी विस्तार से हमारी चर्चा हुई प्रेजेंटेशन में भी काफी चीजे डीटेल बताई गही है और अवारे राज्यों के डिस्ट्रिक लेवल के अधिकारियों तक बहुत विस्तार से इसकी चर्चा हुई है और इस दरम्यान कुछ राज्यों से अच्छे सुझाव भी मिले हैं केंद्र और राज्यों के बीच इस समवाद और सहयोग ने कोरोना से लड़ाई में बहुत बड़ी भूमिक आने भाई हैं एक हम एक प्रकार से फैटरलिजम का उत्तम उधारन इस सारी लड़ाई में हम लोगों ने प्रस्तुच किया है सात्यों आज हमारे देश के पुर्व प्रधानमत्री स्वर्गिय लालबादू सास्त्री जी की पुन्डिती थी भी है मैं उन्हें अपनी भाव में ने स्रधानली अर्पीट करता हूँ 1965 में सास्त्री जी ने administrative service की एक conference में एक महत्वपुन बात कही थी जिसका जिक्र मैं यहां आपके सामने करना चाहता हूँ उन्होंने कहा था कि the basic idea of governance as I see it is to hold the society together so that it can develop and march towards creation march towards certain goals the task of the government इटू फैसिलिटेट दिस इवॉलूशन, दिस प्रोसेस, मुझे संतोष है कि कोरोना के इस संकटकाल में हम सभी ने एक जूट होकर काम किया, जो सीख लालबादू सास्त्रीजे ने दी थी, उसी पर चलने का हम समने प्रयास किया और इस दर्म्यान सम्वेदिन सिल्ता के साथ परित फैसले भी किये गए, जरूरी समसाधन भी जुटाए गए, और देश की जनता को निरर्तर हम लगाता जागरूग भी करते रहे हैं और आज इसी का प्रणाम है कि भारत में कोरोना का संक्रमन वैसा नहीं है और नहीं वैसा फैला है जैसा दुनिया के अन्ने देशों में हमने देखा है जितनी गवराहाट और चिनता साथ आठ महिने पहले देशवास्यों में थी अब लोग उससे बहार निकल चुके हैं यह अच्छी स्थिती है लेकिन केरलेस नहों हो जाए यह भी हमें चिनता करनी है देशवास्यों में बढ़ते विश्वास का प्रभाव आर्थी गतिवीध्यों पर भी सकारत्मा गुरुप से दिखाई दे रहा है मैं आपके राज़ प्रशासन की भी दिन राज जुटे रहने के लिए प्रसंसा करता हूँ साथियों अब हमारा देश कोरोना के खिलाब लड़ाई में एक निरनायक चरण में प्रवेश कर रहा है यह चरण है वेक्षिनेशन का जैसे यहां जिक्र हुआ 16 जन्वरी से हम दुनिया का सबसे बड़ा टीका करन अभियान शुरू कर रहे हैं यह हम सभी के लिए गवरव की बात है कि जिन दो वेक्षिन को एमर्जन्सी यूज ऑथोराईजिशन दिया गया है वो दोनों ही मेड इन इंडिया है इतना ही नहीं चार और वेक्षिन प्रोग्रेस में है और यह जो मैं करीब 60-70% काम पहले राउंड का होने के बाद बैठने की चरता इसलिए करता हूँ कि उसके बाद और वेक्षिन भी आजाएगी और जब और वेक्षिन आजाएगी तो हमें फ्यूचर क्या प्लान करने में वो भी एक बहुत बड़ी सुभीदा रहेगी और इसलिए सेकंड पार्ट इसका जो है जो हम 50 से उपर वालों के लिए जाने वाले हैं तब तक शायद हमारे पास और भी कुछ वेक्षिन आने की संभावनाएं हैं साथियों देश वासियों को एक प्रभावी वेक्षिन देने के लिए हमारे एक्षपर्ट ने हर प्रकार की सावधानिया बरती हैं और अभी साइन्टिफिक कॉमिनिटी के तरफ से विस्तार से हमें पताय भी गया है और आपको मालूम होगा मैं इस विशे में जब भी मुख्यमिंत्रियों के साथ बात हुई मैंने हमेशा एक ही जवाब दिया था कि इस विशे में हम जो भी निरने करना होगा वो साइन्टिफिक कॉमिनिटी जो कहेगी वो ही हम करेंगे scientific community को ही हम final word मानेंगे और हम उसी प्रकार चलते रहे हैं कई लोग कहते देखे दुनिया हम वैक्षिन आ गई भारत क्या कर रहा है भारत हो रहा है इतने लाख हो गया इतना हो गया भारत कुछ को ऐसी भी चिलना हट हुई लेकिन फिर भी हमारा मत था कि ये scientific community और जो इसके लिए जिम्मेवार लोग हैं उनकी तरफ से जब आएगा तभी हमारे लिए उचित होगा और हम उसी दिशा में चले हैं बड़ी बात जो मैं दोहराना चाहता है कि हमारी दोनों वैक्षिन्स दुनिया की दूसरी वैक्षिन्स से ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है हम कलपना कर सकते हैं अगर भारत को कोरोना टिका करण के लिए विदेशी वैक्षिन्स पर पूरी तरह निर्भर रहना पड़ता तो हमारे क्या हालत होते कितनी बड़ी मुश्किल होती हम उसका अंदार लगा सकते हैं ये वैक्षिन्स भारत की स्थितियां और परिस्थितियों को देखते विए निर्मित की गई हैं भारत के टिका करण का जो अनुभाव है जो दूर सुदूर खेतरों तक पहुंचने की वबस्ताइं हैं वो कोरोना वैक्षिनेशन का रकम में बहुत उप्योगी सिध्ध होने वाली हैं सात्यों आप सभी राज्यों के साथ सलाम श्वरा करके ही इत्ताय किया गया है कि टीका करण अभ्यान की शुरुवात में किसे प्राट्विक्ता दी जाएगी हमारी कोशिश सबसे पहले उन लोगों तक कोरोना वैक्षिन पहुचाने की हैं जो देश वास्यों की स्वास्ता सुरक्षा में जुटे हुए हैं जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं सरकारी हो या प्राइबिट पहले उनको टीका लगाया जाएगा इसके साथ साथ हमारे जो सफाई कर्मचारी हैं दूसरे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं सैन्नेबल है, पूलीस और केंद्रियबल है होमगाड है, डिजाश्टन मेनेजमेंट वॉलेंटियर समेथ तमाम सिविल डिफिन्स के जवान है कंटेन्मेंट और सर्विलेंस से जोड़े रिवन्यू कर्मचारी है ऐसे साथ को भी पहले चर्णों में टीका लगाया जा रहा है देश के अलग-अलग राज्यों के हेल्थ वर्कर्स फ्रंट लाइन वर्कर्स के संख्या देखें तो एक करीब करीब तीन करोर होती है ये ताय किया गया है कि पहले चर्ण में इन तीन करोर लोगों को वैक्षिन देने के लिए जो खर्च होगा वो राज्य सरकारों को वहन नहीं करना है भारत सरकार इसको वहन करेगी साथियों वैक्सिनेशन के दूसरे चरण में वैसे एक प्रकार जो तीसरा चरण हो जाएगा लेकिन हम अगर इन तीन करोगे एक माने तो दूसरा चरण पचास वर्षे उपर के सभी लोगों को और पचास वर्षे नीचे के उन बिमार लोगों को जिनको संक्रमन का सबसे ज़्यादा खत्रा है उनको टिका लगाया जाएगा आप सभी परिचित हैं कि बीते कुछ हफ्तों में जरूरी इंफास्ट्रक्टर से लेकर लोजिस्टिक तक की तरियाया सभी राज्यों और केंद्र सासित परदेशों के साथ विचार विमस करके लगातार मिटिंगे करके मोडिर्ज बना करके इसको पुरा किया गया है देश के लगबग हर जिल्ले में ड्राइरन्स भी पूरे हो चुके हैं इतने बड़े देश में सभी जिल्लों में ड्राइरन्स हो जाना ये भी अपने अपने हमारी काफी बड़ी capability को दिखाता है हमारी जो नई तैयारिया है जो कोवीड के SOPs है उनको अब हमें अपने पुराने अनुभवों के साथ जोड़ना है भारत में पहले से ही अनेक universal immunization program अल्रेडी चल रहे हैं लोग बड़ी सपलता पूर्व कर भी रहे हैं मिसल्स रुबेलार जैसी बिमारियों के खिलाब भी व्यापक campaign हम लोग चला चुके हैं दुनिया के सबसे बड़े चुनाव और देश के कौने कौने तक पहुँचकर मद्दान की सुविदा देने का भी हमारे पास एक भौधी अच्छा अनुबव है इसके लिए जो बूथ स्तर की रणदिती हम बनाते हैं उसी को हमें यहां भी प्रयोग में लाना है साथवेश टीका करन अभियान में सबसे हैं उनकी पहचान और मोनिटरिन का है जिनको टीका लगाना है इसके लिए आधुनिक टेक्लोलेग जा उप्योग करते हुए कोविन नाम का एक डिजिटल प्रेटफर्म भी बनाया गया है आधार की मदद से लाभार्तियों की पहचान भी की जाएगी और उनको दूसरी डोज समय पर मिले ये भी सुनिस्षित किया जाएगा मेरा आप सभी से विशेश आगर रहेगा कि टीका करन से जुड़ा रियल टाइम डेटा कोविन पर अपलोड हो ये सुनिस्षित करना है इससे जरासी चुग भियर इस मिशन को नुक्सान कौन सकता है कोविन पहले टीके के बाद एक digital vaccination certificate जनरेट करेगा लाभारती को ये certificate टीका लगाने के बाद digitally तूरंद देना जरूरी है ताकि उसे certificate लेने के लिए फिर ना आना पड़े किसको टीका लग चुका है ये तो इस certificate से पता चलेगा ही साथ ही दूसरी डोज उसको कब लगेगी इसके रिमाइंडर के रुप में भी ये काम करेगा दूसरी डोज के बाद फाइनल सर्टिपिकेट दिया जाएगा साथ योँ भारत जो करने वाला है उसे दुनिया के अनेक देश फिर फॉलो करेंगे इसलिए हमारी जिम्मेदारी बहुत जादा है एक और अहमताथ है जिसका हमें ध्यान रखना है दुनिया के पचास देशों में तीन-चार सब्ता से वैक्षिनेशन का काम चल रहा है करीब करीब एक महिना हुआ लेकिन अब भी करीब करीब धाई करोड लोग ही वैक्षिन हो पाई है पूरी दुनिया में उनकी अपने तैयारिये हैं उनका अपना अनुभव है उनका सामर्द है वो अपने तरीके से कर रहा है लेकिन अब भारत में हमें अगले कुछ महीनों महीं लगब तीस करोड आबादी के टिका करण का लगश हासिल करना है इस चुनोती का पुर्वानुमान लगाते हुए ही बीते महीनों में भारत ने बहुत व्यापक तैयारिया की है कोरोना की वैक्सिन से अगर किसी को कुछ असहत्ता होती है तो उसके लिए भी जरूरी प्रवंद किये गए है यूनिवर्सल इम्मुनाइजेशन प्रोग्रेम में पहले से ही इसके लिए एक मेकनिजम हमारे पास रहता है कोरोना टिका करण के लिए इसको और मजबुत किया गया है साथियों वैक्सिन और टिका करण के इन बातों के बीच हमें ये भी आद रखना है कि कोविड से जुड़े जो प्रोटोकॉल हम फॉलो करते आ रहे हैं उनको इस पूरी प्रक्रिया के दर्यान भी बनाए रखना है थोड़ा सा भी लूजनेस नुक्षान कर सकता है और यही नहीं जिनको टिका लगाया जा रहा है वो भी संक्रमन को रोकने के लिए जो सावधानिया हम लेते रहें उनको फॉलो करते रहें यह सुनिशित करना ही होगा एक और बात जिस पर हमें बहुत गंपीरता से काम करना है हर राज्य हर केंद्रसासित प्रदेश को यह सुनिशित करना होगा कि अफ़ाओं पर वैक्सिन से जुड़े अप्रप्चार को कोई हवा न मिले इपस और बढ़ से बात नहीं होनी चाहिए देश और दुनिया के अनेक सार्थी तत्व हमारे इस अभियान में रुकावट डालने की कोशिश कर सकते हैं कॉर्परेट कॉंपिटिशन भी इसमें आ सकती है कंट्री का प्राइड के नाम से भी आ सकता है ऐसी हर कोशिक को देश के हर नागरिक तक सही जानकारी पहुंचा कर हमें नाकाम करना है इसके लिए हमें धार्मिक और सामाजिक समस्ता हो NYK हो, NSS हो, Self-Help Groups हो, Professional Bodies हो Rotary, Lions Club जैसे समस्ता है हो, Red Cross जैसे समस्ता है हो इन सब को हमने साथ जोड़ना है जो हमारी routine स्वास्त सेवा है, जो दूसरे टिका करना अभ्यान वो भी ठीक से चलते रहें, इसका भी हमने ध्यान रखना है क्योंकि हमें मालूम है कि हम 16 को शुरू कर रहे हैं लेकिन हमारी 17 को एक routine vaccine का भी date है तो इसलिए हमारा जो routine vaccine का काम चलता है वो भी कहीं damage नहीं होना चाहिए आखिरी मैं एक और गंबीर विशे के बारे में आप से जुरूर बात करना चाहता हूँ देश के नव राज्यों में बर्ड फ्यू की पुष्टी हुई है इराज्य है करला, राजस्तान, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, हर्याना, उत्तर प्रदेश, मद्यप्रदेश, दिल्ली और महराष्टर बर्ड फ्यू से निपटने के लिए प्रशुपालन मंत्रलाई द्वारा कारिय योजना बनाई गई है जिसका ततपरता से पानन आवश्चक है इसमें डिस्टिक मेजिस्टेट की भी बड़ी भूमिका है मेरा आग्रह है कि प्रभावित राज्यों के मुख्यमंत्री साथी भी मुख्य सजीओं के माद्यम से सभी डिस्टिक मेजिस्टेट का मारदर्शन करे जिन राज्यों में अभी बर्ड़ फ्यू नहीं पहुचा है वहां की राज्य सरकारों को भी पूरी तरह सतर्क रहना होगा हमें सभी राज्यों स्थानिय प्रशासन को वाटर बड़ीज के आसपास पक्षी वाजारों में, जू में, फॉल्ट्री फार्म इत्यादी पर निरंतन निग्रानी रखनी है ताकि पक्षियों के बिमार होने की जानकारी प्राथ्मिक्तापन मिले बर्ड फ्यू की जानके लिए जो लेबोरेटरी हैं वहां समय पर सैंपल बेजने सही स्थीची का जल्दी पता लगेगा और सानिय प्रशासन भी उतनी ही तेजी से कारवाई कर पाएगा बन विबाग हो, स्वास्त विबाग, पशुपालन विबाग के बीच जितना अधिक कोडिनेशन होगा उतनी ही तेजी से हम बर्ड फ्यू के नियंतर में सफर होंगे बर्ड फ्यू को लेकर लोगों में अफाइन अफ्यल है, इसे भी हमें देखना होगा मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे एक जूट प्रयास हर चुनोती से देश को भार निकालेगा मैं फिर एक बार आप सब का बहुत आभारी हूँ और 60% काम होने के बाद हम दुबारा एक बार बैट करके रिव्यू करेंगे उस समय जरा विस्तार से भी बात करेंगे और तब तक कुछ नई वैक्षेन आ जाए तो उसको भी हम संग्यान में लेकर के आगे के अपने रण दीती बनाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद आप सब का सारे खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूले साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं